हेलो फ्रेंड वेलकम बैक टो माई चेनल आज हम बनाने वाले मखाना शेक जो की बहुत ही हेल्दी होता है और अगर आप फास्ट कर रहे हैं तो ये आपके लिए परफेक्ट चोईस है तो चले स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम मखाने का पावडर बनाएंगे इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप मखाने लिए है और इन्हें ग्राइन करने से पहले मैंने इसे रोस्ट कर लिया था इससे ये एकदम करा रहे हो चुके है इस वज़े से ये अच्छी तरह से इसका पावडर बन जाएगा इसे हम मिक्सर जार में डाल देंगे यहाँ पर छोटा वाला जार मैंने यूस किया है अब इसमें डालेंगे डेड़ चम्मा शुगर और चुटकी भर इलाइची पावडर अब इसे एकदम बारिक पीस लेंगे तो यह देखिए मखाने अब अच्छी तरह से ग्राइंड हो चुके एकदम अच्छा फाइन पावडर बन चुका है अब हम इसका शेक बनाएंगे इसके लिए मैंने यहाँ पर जूसर जार लिया है इसमें हम मखाने का पावडर डाल देंगे और इसके साथ हमने यहाँ एक बनाना लिया है उसे मैंने पीसे में कट कर लिया गा वो इसमें डाल दिया है चार मैंने यहाँ पर भीगी हुई बदाम ली है और एक कप भरके मैं यहाँ दूदाट कर रही हूँ बस अब इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे तो यह देखिए हमारा माखाना शेक बनकर रेडी हो चुका है आप भी इसे घर पर ट्राइ जरूर करना आपको पसंद आएगा और फास्ट के लिए तो यह एकदम पॉर्फेक्ट है तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हूँ तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजेगा तो मिलते हैं अब मेरी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए Have a nice day, take care, bye-bye